नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका socialknowledgehindi में। तो दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है डिफेंस के क्षेत्र से। दरअसल तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में स्थित ordinance factory ने indian navy और indian coast guard के लिए एक बहुत ही घातक हथियार को बनाकर तैयार कर लिया है और ये हथियार indian navy और indian coast guard की ताकत में ज़बरदस्त इजाफा करने वाला है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको defence, foreign policy, forex reserve, business, politics आदि से संबंधित खबरें मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दरअसल तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में स्थित ordinance factory ने indian navy और indian coast guard को 12.7 mm की 25 M2 NATO heavy standard machine gun सौंपी है। इनमें से 15 indian navy को दी गई है और बाकी 10 गन indian coast guard को सौंपी गई है और ये machine gun इजरायली तकनीक से बनाई गई है। अब बात कर लेते हैं इस machine gun की खासियत के बारे में कि आखिर इस machine gun की खासियत क्या है। दरअसल ये काफ़ी हैवी machine gun है और समुद्र में इन गन्स को रिमोट की सहायता से दूर से कंट्रोल किया जा सकता है और फायर भी किया जा सकता है। इन machine guns में एक inbuilt charge coupled device camera, thermal image और एक लेजर रेंज फाइंडर लेंस है, जो रात में भी अपने टारगेट को आसानी से तलाश कर उसे हिट कर सकता है। दरअसल इस machine gun की टेक्नोलॉजी इजराइल से ली गई है और इजरायली कंपनी elbit systems को 173 मिलियन डॉलर में ये कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था और टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र समझौते के तहत ये machine gun बन रही है और इन गन्स से indian navy और indian coast guard की ताकत में ज़बरदस्त इजाफा होगा। इस समझौते के तहत भारत इन machine guns की सात सौ सैंतालीस यूनिट खरीदेगा, जिसमें 136 इजराइल से सीधे इंपोर्ट की जाएगी और बाकी की 611 भारत के तिरुचिरापल्ली में स्थित ordinance factory में बनाई जाएगी। और इन machine guns को एयरक्राफ्ट कैरियर पर, पनडुब्बियों पर और दूसरी पेट्रोलिंग बोट्स में भी लगाया जा सकता है। हालांकि दोस्तों, इस पूरी खबर पर आपका क्या मानना है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you very much for watching video.